Hello all of you. First video सबने मेरा देखा होगा, बेसिक्स ऑफ मैथ्स मैंने कराया था, बेसिक फंडा जो बोलते हैं अपने मैथ्स के अंदर, जो हर एक स्टैंडर्ड के अंदर काम आता है, एट्थ हो, नाइन्थ हो या टेंथ हो, हर जगह उसके एप्लीकेशंस कहीं ना कहीं होते हैं। मैंने एलसीएम कराया था, रैशनलाइजेशन करवाए थे, सर्ड्स करवाए थे, सबने देखा भी है, बहुत व्यूज़ मिले हैं, सबको थैंक यू, सपोर्ट के लिए थैंक यू। ठीक है, अब आज अपने कुछ नया बेसिक ही पढ़ने जा रहे हैं, जो वापस एट्थ नाइन्थ टेंथ हर जगह जो मुझे लगता है कि बच्चों का कमज़ोर रहता है, बच्चों को उसमें वीक रहता है, वो उसमें सॉल्व नहीं कर पा रहे हैं, वो सम वो टॉपिक ही मैं लेके बैठ रहा हूँ। मैं कोई चैप्टर पर्टिकुलर चैप्टर इसलिए चालू ही नहीं किया अभी तक। Clear all of you? चलो आज अपने देखने वाले हैं Long division. क्या देखने वाले हैं? Long division. Long division सबने पढ़ा हुआ है मेरे हिसाब से, सबको पता भी है कि Long division क्या होता है क्या नहीं होता है। यस ऑल ऑफ यू। तो आज देखेंगे Long division. Long division क्या होता है कि हम कोई भी नंबर्स को डिवाइड करते थे पहले बचपन में, याद हो तो ऐसे कि अंदर 64 है उसको डिवाइड कर रहा हूँ मैं 2 से, ये डिवीजन हो गया, ये Long division होता था। पर अब एट्थ नाइन्थ टेंथ में Long division का मतलब क्या होता है, हमको कोई क्वाड्रेटिक दी होगी, कोई क्यूबिक दी होगी, उसको हमको डिवाइड करना है लीनियर इक्वेशन से या कोई एक्स वाले टर्म से या कोई नंबर से, वैसा डिवीजन करना है, वो हमको सबसे बेसिक सीखना है, वही हमारे सबसे ज़्यादा काम आने वाला है for eighth ninth and tenth all students. ठीक है, keep a pencil, keep a notebook with you whenever you go for online lectures of maths of mine. Clear all of you? चलो फर्स्ट सम मैं आपको करवा रहा हूँ कि बेसिक सम्स कैसे सॉल्व करते हैं, कैसे तुमको आगे बढ़ना है वो सम्स को सॉल्व करते हुए, वो चीज मैं तुमको पहले करवा रहा हूँ। Yes, for example x square plus four x plus four, एक सम दिया है, डिवाइड बाय तुमको बोला है एक्स प्लस टू। किससे डिवाइड करना है तुमको? X plus two. अब सोच रहे हैं कि बहुत इजी है, हो जाएगा हो जाएगा हो जाएगा। चलो स्टार्ट करते हैं, कैसे करते हैं डिवीजन। नॉर्मली हमेशा ये जो नंबर होता है इसको हम लोग डिविडेंड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? डिविडेंड। ये जो छोटा सा होता है इसको डिवाइजर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? डिवाइजर। ठीक है, ऊपर जो आता है उसको क्वेश्चंट बोलते हैं और नीचे जो हमारे लास्ट में टर्म बच जाएगा उसको रिमाइंडर बोलते हैं। ये चीज पहले ध्यान रखना सब लोग। चार चीजें होती है हमारे पास, चार चीजें होती है हमारे पास, dividend, divisor, quotient, remainder. Yes all of you. चलो अब फर्स्ट सम करवा रहा हूं मैं तुमको। X square plus four x plus four divide by x plus two. कैसे डिवाइड करना है कैसे नहीं करना है वो चीज बता रहा हूं मैं। यस ऑल ऑफ यू। चलो एक्स स्क्वायर है फर्स्ट टर्म, मुझे मुझे क्या फॉर्म करना है? X square. मेरे को गिवन क्या है? एक्स। मेरे को गिवन क्या है? एक्स। मुझे क्या फॉर्म करना है? X square. मैं मल्टीप्लाई किससे करूंगा? X into x, x into x. तो ये क्या होता है? एक्स इंटू एक्स होता है एक्स स्क्वायर।
सेम जो टर्म मैंने ऊपर लिखा है उसको ही सेकेंड टर्म से मल्टीप्लाई करना है। X into two, two x, x into two, two x. Clear all of you? अब साइन चेंज करना है। नेक्स्ट स्टेप हमारा क्या होता है, हमेशा साइन चेंज। साइन चेंज का मतलब क्या होता है वो भी ध्यान देना। यहाँ पे प्लस है तो माइनस, यहाँ पे प्लस है तो माइनस। अगर माइनस होता ऊपर तो नीचे क्या हो जाता, प्लस, नीचे क्या हो जाता, प्लस। साइन चेंज बोल रहा हूं मैं, ये नहीं बोल रहा हूं हमेशा माइनस करना है या हमेशा प्लस करना है, मैं बोल रहा हूं हमको साइन चेंज करना है। इतना क्लियर ऑल ऑफ यू? वापस सुनो मैंने क्या पढ़ाया। एक्स स्क्वायर मुझे फॉर्म करना है, मेरे पास एक्स ऑलरेडी है, then I will multiply it by x, x into x, it is equals to x square, x square. The term x is again multiplied by second term, that is 2x into 2, that is 2x. Clear all of you? X square minus x square gone. 4x minus 2x, 2x. Next term नीचे कॉपी कर लिया मैंने 4. Clear all of you इतना? अब वापस वही, मेरे पास x है, मुझे क्या फॉर्म करना है, मुझे फॉर्म करना है 2x। क्या फॉर्म करना है, 2x। तो मैं किससे मल्टीप्लाई करूंगा, 2 से, क्योंकि 2 इंटू एक्स टू एक्स, पता है ना इतना तो सबको। 2 इंटू एक्स क्या होता है, two x, then it will be two x, two into two four, sign change, टिचिक टिचिक zero. Clear all of you? ये एक बेसिक सम था, नॉर्मल सम था जो नॉर्मली सॉल्व करा जाता है। ऊपर वाला जो होता है उसको क्वेश्चन बोलते हैं, मीन्स मेरा आंसर वही है। नीचे वाला जो है उसको रिमाइंडर बोलते हैं। कभी रिमाइंडर पूछे तुमको कि व्हाट इज द रिमाइंडर, तो मैं रिमाइंडर डायरेक्ट लिख सकता हूँ। Clear all of you? First sum आया सबको समझ में, all of you? Okay. Next sum एक और करवा रहा हूं मैं, अभी तो चार पांच वेराइटीज कराऊंगा मैं, जिसमें तुम्हारा ये पूरा कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा Long division का। उसके ऊपर एक भी सम आएगा ही नहीं, समझ रहे हो? तो पांच छह सम में मेरे हिसाब से तुम लोग ऐसे बोलोगे यस हमको अब Long division आता है। ये फर्स्ट बेसिक कैटेगरी हो गई। सेकंड कैटेगरी पे जा रहा हूं मैं, थोड़ी सी ऊपर वाली कैटेगरी बोल सकता हूं उसके लिए, ठीक है। नेक्स्ट कैटेगरी के लिए जाते हुए सेकंड सम, ठीक है, कैटेगरी बढ़ा रहा हूं, थोड़ा ध्यान रखते रहना। X square minus six x plus nine divided by x minus three. क्या फर्क था, ऊपर सब प्लस प्लस वाला मैंने करवाया था, यस, अब एक माइनस का सम मैं करवा रहा हूं, यस। चलो x है, मुझे क्या फॉर्म करना है, एक्स स्क्वायर फॉर्म करना है। मुझे क्या फॉर्म करना है, x square. I will multiplied by x, x into x, x square. Clear all of you? Yes. X into minus three है, क्या है, minus three, it will be minus three x, it will be minus three x. अब नेक्स्ट स्टेप मैंने क्या बोला था सब लोगों को, साइन चेंज करना है। क्या बोला था मैंने, साइन चेंज करना है। ये हो गया माइनस, ये हो गया प्लस, टिचक फर्स्ट टर्म हमेशा कैंसिल होना चाहिए, अगर नहीं हो रहा है कैंसिल मतलब तुम कुछ गलत कर रहे हो। फर्स्ट टर्म हमेशा कैंसिल होना चाहिए, ये बात हमेशा ध्यान में रखना। अब सिक्स और थ्री क्या है, माइनस प्लस, क्या है, माइनस प्लस, तो मैं क्या करूंगा, minus three x plus nine. आई बात समझ में, कैसे माइनस थ्री एक्स हुआ, बड़े की साइन है माइनस तो माइनस आएगा। पढ़ा था ना बचपन में, बड़े की साइन जो होती है वो लेना है। यस, चलो मेरे को क्या दिया है, एक्स, मुझे क्या फॉर्म करना है, माइनस थ्री एक्स। क्या फॉर्म करना है, minus three x. I will multiply it by minus three. क्यों, क्योंकि मुझे माइनस में चाहिए, किसमें चाहिए मुझे, माइनस में। तो minus three x minus minus plus nine, ये ध्यान रखना हमेशा। मल्टीप्लाई अगर दोनों माइनस माइनस वाले टर्म हो रहे हैं तो क्या होगा, प्लस, क्या होगा, प्लस। साइन चेंज, देखो साइन चेंज का मतलब इधर माइनस था तो प्लस, इधर प्लस था तो minus. So simple, cancel cancel, zero. Clear all of you? आई बात समझ में सबको? दोनों sum always clear. Basic basic sum करवाए हैं मैंने अभी तक Long division के, दोनों बहुत बेसिक सम्स के अंदर काउंट होते हैं। ओके, चलो थर्ड सम की ओर जाते हैं अपने। अब अब थोड़ा लेवल बढ़ाऊंगा मैं, क्योंकि ये तो बेसिक सम थे, है ना। अब थोड़ा लेवल बढ़ाते हैं इस सम्स का कि अब अगर क्यूबिक इक्वेशन दी है मुझे, कौन सी इक्वेशन दी है, क्यूबिक इक्वेशन। फॉर एग्जाम्पल देखो, मैं ही बढ़ा रहा हूं, मैं ही सॉल्व करवाऊंगा, टेंशन लेना तो है ही नहीं अपने को। X cube plus x square plus x plus one, इधर तो चलो कुछ भी ले लेता हूँ, मेरा जो मन है, एक्स माइनस वन ले लिया मैंने। क्या ले लिया इधर मैंने, एक्स माइनस वन। इतनी बात समझ में हुई? हाँ चलो, इससे पहले थोड़ा और बेसिक जो बच्चों का थोड़ा वीक होता है या जो बोल सकता हूँ मैं उनके जो तुम लोग गलत करते हो वो देखते हैं। सबसे पहली चीज, x प्लस x क्या होता है, x प्लस x क्या होता है, टू एक्स होता है। बहुत लोग एक्स स्क्वायर बोलते हैं, वो नहीं होता है, ये ध्यान रखना। x प्लस x क्या होता है, टू एक्स। अगर मैं बोलूँ x इंटू एक्स क्या होता है, एक्स स्क्वायर होता है। टू एक्स मत बोल देना इधर भी। अब सबसे बेसिक चीजों का ये ध्यान रखना है। आधे लोग ये भी करते हैं, मैं बताता हूँ, देखो x प्लस एक्स स्क्वायर, आधे लोग लिख देंगे इसको टू एक्स स्क्वायर। क्या ये ऐसा होता है? नहीं होता है। क्या ये ऐसा होता है? नहीं होता है। ये एज इट इज ही रहेगा, इसको हम प्लस कर सकते नहीं है क्योंकि पावर अलग अलग है, पावर अलग अलग है। अगर ये मल्टीप्लाई में होता for example x into x square, then it will be equals to x cube. क्या होता? X cube, two x cube भी नहीं, एक्स क्यूब। क्यों? पावर है इसकी वन, पावर है इसकी टू, तो हो गया थ्री।
ये मैंने ऑलरेडी फर्स्ट लेक्चर में कराया है, फिर भी वापस बेसिक जो मुझे पता है कि मेरे बच्चे गलतियां करते हैं तो हर जगह के करते होंगे, इसलिए मैंने वापस ये बेसिक चीज, बेसिक चीज़ बताई है कि ये गलती नहीं हो तुम्हारे से। क्लियर ऑल ऑफ यू? ये चारों चीज़ थोड़ी छोटी ऐसे है तो बहुत छोटी छोटी चीज़, पर गलतियां होती हैं और वो गलती नहीं हो, इसलिए मैंने तुमको एक राउंड ऑफ चीज़ बताई है। चलो अब वापस आते हैं अपने सम पे, अपने जो नॉर्मल सम कर रहे थे। X cube plus x square plus x plus one x minus one. Yes all of you, x cube और एक्स है तो मैं मल्टीप्लाई करूंगा एक्स स्क्वायर से। किससे मल्टीप्लाई करूंगा मैं? एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई करूंगा। X square into x, x cube, x square into one minus x square, plus minus minus, ये चीज का ध्यान रखना, ठीक है। साइन चेंज करना मत भूलना भाई लोगों, sign change is the very most important step. First step कटना चाहिए, कट गया। Plus plus two x square plus x plus one. Terms copy करते जाओ, सारे टर्म्स कॉपी करते रहो, उसमें कोई टेंशन नहीं है, समझ रहे हो। अब मेरे पास क्या है, एक्स, मुझे क्या फॉर्म करना है, टू एक्स स्क्वायर, मुझे क्या फॉर्म करना है, टू एक्स स्क्वायर। तो मैं मल्टीप्लाई करूंगा प्लस टू एक्स, किससे मल्टीप्लाई कर रहा हूं मैं, plus two x. Yes, two x into x, two x square, two x into minus one, ध्यान रखना वापस, minus two x, plus minus minus, sign change, ये भी गया, क्या बचा, plus plus three x plus one, three x plus one. अब मुझे थ्री एक्स चाहिए तो मैं मल्टीप्लाई करूंगा सिर्फ थ्री से, एक्स मत लिख देना, एक्स तो ऑलरेडी हमारे पास है, एक्स तो ऑलरेडी हमारे पास है, तो x into three, three x, तो three x, three into one minus three, sign change, ये गया, प्लस प्लस फोर। अब इसमें मेरा रिमाइंडर क्या है, फोर है, इसमें मेरा रिमाइंडर क्या है, फोर है। जीरो हो ऐसा कंपलसरी नहीं है, जीरो हो ऐसा कंपलसरी नहीं है। आई बात समझ में? थोड़ा अच्छा सम था ये, क्यूब आ गया बाहर, तो अभी तक लीनियर इक्वेशन है, पर अंदर क्या आ गया था, क्यूबिक टर्म्स, अंदर क्या आ गए थे, क्यूबिक टर्म्स। आई बात समझ में सबको पक्का से? चलो नेक्स्ट सम करवाता हूं एक और। अपने देखो स्टेप लेवल इंक्रीज करना ही है, सीखने का मतलब क्या है, मैथ्स का मतलब क्या है, जितनी प्रैक्टिस करोगे उतना इंप्रूवमेंट आएगा। अपने को नेक्स्ट स्टेप पे जाना है तो एक और अच्छे लेवल का सम देता हूं तुमको थोड़ा। यस ऑल ऑफ यू, चलो देखो सेम सम दे रहा हूं मैं वापस, पर खाली डिवीजन वाला फैक्टर चेंज करूंगा, उससे देखना कितना फर्क पड़ता है। ठीक है, सेम क्वेश्चन है, खाली ऊपर माइनस वन था, यहाँ पे क्या है, प्लस वन। क्लियर? चलो वापस एक्स स्क्वायर से multiply, x square into x, x cube, x square into one, x square. Sign देखो प्लस की प्लस ही रहेगी इसमें। Yes all of you, sign change गया। ओ वाओ, कुछ नया हुआ इसमें, ये भी गया।
सेकेंड टर्म भी अपने आप कैंसिल हो गया, इसमें ये चीज नहीं थी, समझ रहे हो। अब बाकी दोनों टर्म कॉपी कर लो, x प्लस वन क्या है मेरे पास, x, मुझे क्या चाहिए x, किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, वन। जब कुछ नहीं हो तो सबका मालिक एक, यस, तो x प्लस वन, वापस साइन चेंज, ओ वाओ सो इजी सम, लगता टफ है पर सब कैंसिल हो गया, सब कुछ कट आउट हो गया और मेरे पास बचा रिमाइंडर क्या, जीरो। रिमाइंडर क्या बचा, जीरो। आई बात समझ में सबको, क्लियर ऑल ऑफ यू, चारों सम्स क्लियर। अब ऐसा लग रहा होगा यस हमको Long division आ रहा है, बस तीन चार सम और करेंगे तुम्हारा Long division गारंटी हंड्रेड परसेंट पक्का हो जाएगा, कोई टेंशन लेना पड़ेगा नहीं। नेक्स्ट सम की ओर जाते हैं अपने, फिफ्थ सम करवा रहा हूं मैं तुमको। अब लेवल तो बढ़ाऊंगा, हर सम में थोड़ा लेवल बढ़ना चाहिए, मुझे इतना पता है, समझ रहे हो। चलो कुछ अलग दे रहा हूं इस बार। Two x square plus three x plus one divide by x plus two. तुम बोलोगे तो इजी सम में आ गया, हाँ इजी है, पर खाली फर्स्ट टर्म पे ध्यान रखना है कैसे फॉर्म करना है कैसे नहीं करना है। एक्स था, टू एक्स स्क्वायर चाहिए तो किससे मल्टीप्लाई करूंगा, two x, that is the most important thing. तुम लोग अभी भी कंफ्यूज हो रहे हो, एक्स से करना है, एक्स स्क्वायर से करना है, टू से करना है, नहीं, एक्स स्क्वायर बोला है मतलब एक्स तो चाहिए ही मुझे, आगे नंबर जो है वो नंबर ले लूंगा। यस ऑल ऑफ यू। चलो ये हो गया टू एक्स स्क्वायर, ये हो गया फोर एक्स। साइन चेंज करना मत भूलना भाई लोगों, साइन चेंज करना नहीं भूलना है अपने को। माइनस, ये ध्यान रखना, minus x plus one, y three x minus four x तो होता है माइनस एक्स। बड़े की साइन क्या है, माइनस, ये वाले साइन को भूल जाना, जो साइन चेंज की है उसका ही ध्यान रखना है हमको। Yes, minus x plus one, minus x plus one, x है मुझे चाहिए minus x, I will multiply by minus one, I will multiply by minus one, तो minus x minus two, sign change sign change, टिचिक प्लस प्लस थ्री, रिमाइंडर क्या बचा वापस से थ्री, रिमाइंडर जीरो हो ऐसा कोई कंपलसरी नहीं है। ये हमारे लिए हो गया क्वोशेंट, डिविजर, डिविडेंड और remainder. Yes all of you, clear सबको इतना आया समझ में सबको? नेक्स्ट सम, अब हाई लेवल सम है थोड़ा, अब बहुत हाई लेवल बोल सकता हूँ या थोड़ा हाई लेवल बोल सकता हूँ, पर हाई लेवल दे रहा हूँ आपको, ठीक है। चलो क्या दे रहा हूँ, x cube minus one divide by x minus one. अरे तुम तो सोचोगे इतना है तो ये इसको कैसे डिवाइड करें, टेंशन लेने का नहीं जब मैं हूँ तो, ठीक है। कैसे सॉल्व करना है इसको बताऊं कि ट्राई करोगे? ट्राई करोगे? नहीं नहीं नहीं, बता देता हूँ, एक बार बता देता हूँ, नेक्स्ट टाइम ट्राई कर लेना, चलेगा। चलो कैसे सॉल्व करना है, वही जो मैंने बताया वही फंडा यूज करना है अपने को। फर्स्ट टर्म बनाना है। फर्स्ट टर्म क्या है मेरे पास, एक्स क्यूब। फर्स्ट टर्म क्या है मेरे पास, एक्स क्यूब। मुझे क्या है दिया हुआ x, I will multiplied by x square.
इतना clear? X square into x, x cube, x square into one minus x square. क्यों ऐसा अलग से लिखा मैंने इसको? जब भी अगर कोई टर्म आ रहा है, अगर वो टर्म ऊपर नहीं दिया हुआ है तो उसको साइड में लिख दो। एक्स स्क्वायर का टर्म ऊपर क्वेश्चन में नहीं दिया हुआ था, नहीं था ना, तो उसको मैंने साइड में लिख दिया। उसको मैंने कहाँ लिख दिया? साइड में लिख दिया। माइनस प्लस, उससे लेना देना ही नहीं मुझे वन से, जो मेरे दो स्टेप नीचे बने उनको ही मेरे को देखना है। ये तो कैंसिल आउट हो गया, वाओ। नेक्स्ट हो गया एक्स स्क्वायर इधर और माइनस वन इधर। अब क्या करना है वापस मुझे, x दिया हुआ है, मुझे क्या बनाना है? एक्स स्क्वायर। मुझे क्या बनाना है? X square. I will multiply it by x, I will multiply it by x, x into x, x square, x into one, वापस ऊपर x नहीं था इसलिए अलग से लिख दिया मैंने। आई बात समझ में? ऊपर जो भी टर्म नहीं है उसको मैं साइड में अलग से लिख सकता हूं। चलो ये भी गया, क्या बचा? x बचा और माइनस वन बचा। वन तो कॉपी करते रहो, अपने आप सॉल्व होगा, टेंशन लेने का नहीं। x है, x ही लाना है तो क्या करूंगा? वन से मल्टीप्लाई। x है, x ही लाना है तो वन से multiply, one into x, x, one into one, one, sign change, ये भी गया, ये भी गया, जीरो। था ना इजी सम। इस सम में हमने क्या नई चीज देखी? अगर कोई भी टर्म हमारा ऐसा बन रहा है जो ऊपर नहीं गिवन है क्वेश्चन में, उसको साइड में लिखना है। उसको कहाँ लिखना है हमको? साइड में लिखना है। ये चीज हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज थी। Yes all of you, clear all of you? कोई परेशानी किसी को? चलो एक और सम की और बढ़ते, सेम टाइप का दूंगा, प्रैक्टिस करवानी है ना, एक सम सेम टाइप का दूंगा, पर थोड़ा तो हार्ड देना बनता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट टर्म है एक्स फोर माइनस वन, यहाँ पे है एक्स स्क्वायर माइनस वन। ओह वाह, क्या बोलते हो, बार स्क्वायर दे दिया मैंने, बहुत कुछ नया कर रहे हैं अपने इस सम में, है ना। चलो सॉल्व करते हैं वापस सब लोग। एक्स स्क्वायर है, मुझे क्या फॉर्म करना है? एक्स की पावर फोर। क्या फॉर्म करना है मुझे? एक्स की power four. I will multiply it by x square, I will multiply it by x square, x square into x square x four, x square into one. देखो साइड में लिख रहा हूं मैं, अब तो समझ गए साइड में क्यों लिख रहा हूं, क्योंकि ऊपर वो टर्म दिया हुआ नहीं है इसलिए मुझे साइड में लिखना पड़ रहा है। चलो साइन चेंज गया, yes, x square minus one, yes, clear all of you. ये बड़ा टर्म था पहले आ गया, प्लस साइन था प्लस, माइनस आ गया माइनस। अब एक्स स्क्वायर गिवन है मुझे, मुझे क्या फॉर्म करना है? एक्स स्क्वायर, तो I will multiply it by plus one, तो x square minus one minus plus, टिचिक टिचिक टिचिक। क्या बोलते हो, देखने में कितना टफ सम लग रहा था, सॉल्व करने में ऐसे सॉल्व हो गया। Clear all of you?
Clear all of you? देखो सात सम पहुंचे हैं, तुमको कॉन्फिडेंस आ गया होगा। अगर सबने मेरे साथ बुक्स और पेन लेके बैठे हो तो तुमको कॉन्फिडेंस अपने आप आ गया, यस हमको आ रहा है सर, यस हमको आ रहा है सर, आ रहा है ना सबको। चलो एक लास्ट या एक और सम, दो सम करेंगे मैक्सिमम अपने, उसके बाद अपना चैप्टर खत्म, Long division टॉपिक क्लोज, हमको और सम करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। यस ऑल ऑफ यू। चलो एक और सम करवा रहा हूँ, एट्थ सम बोल सकते हैं उसको अपने। चलो बड़ा सारा सम दे रहा हूँ, मस्त मजा आएगा। Two T four plus three T cube minus two T square minus nine T minus twelve, बाहर ले लिया टी स्क्वायर माइनस थ्री। अब तुम सोचो टी आ रहा है, अरे कोई भी टर्म आए, एक्स आए, वाई आए, P Q R S T, कुछ भी है, हमको उससे कोई टेंशन लेना नहीं है, सब हमारे लिए सेम है। हमको तो जो Rohit sir ने सिखाया है हमको वैसे ही सॉल्व करना है। कैसे सॉल्व करना है? टी स्क्वायर दिया है, क्या फॉर्म करना है? टू टी फोर। तो देखो टी फोर के लिए पहले टी स्क्वायर ले लूँ, टी फोर के लिए पहले टी स्क्वायर ले लूँ, और आगे नंबर क्या है टू, तो टू ले लिया। आई बात समझ में? देखना ध्यान रखना मैं कैसे सॉल्व करूंगा, इसमें भी एक नई चीज आएगी इसलिए बोल रहा हूँ। Two T square into this, तो two T four, two T square into three कितना होता है? सिक्स टी स्क्वायर, कितना होता है? Six T square. इसके नीचे नहीं लिख रहा हूं मैं, देखो इसके नीचे लिख रहा हूं, भाई भाई है ना ये, टी स्क्वायर टी स्क्वायर आ रहा है मतलब भाई भाई है, तो इनके नीचे लिख रहा हूं मैं। ये चीज ध्यान रखना, टी क्यूब के नीचे टी स्क्वायर मत लिखना वापस से। चलो sign change, done all of you, clear all of you? बात समझ पड़ी? इसके नीचे क्यों लिखा? क्योंकि टी स्क्वायर ऊपर है तो नीचे भी टी स्क्वायर वाला टर्म उसके साथ ही आएगा। यस, चलो सॉल्व करते हैं। ओ वाह, ये तो कैंसिल हो गया। क्यूब को लिखना भूलना मत, plus minus plus four T square minus nine T minus twelve. Term सारे लिखता हूँ, मेरी ये आदत है, मेरे को टर्म लिखने में कोई दिक्कत आती नहीं है, आलस लेने का नहीं, मैथ्स सॉल्व करते रहने का। टी स्क्वायर है, टी क्यूब बनाना है, टी क्यूब बनाना है प्लस में, तो प्लस टी क्यूब के लिए एक टी ले लिया, एक टी से हो जाएगा, और नंबर है थ्री तो आगे ले लूंगा थ्री टी, नंबर है थ्री तो आगे ले लूंगा थ्री टी। तो चलो देखते हैं, three T cube minus nine T, देखो टी के नीचे टी लिखना है, ये बात हमेशा ध्यान रखनी है तुमको। Sign change minus plus, ओ वाह ये भी गया, ओ ये भी जा रहा है, देखो फोर टी स्क्वायर लिखा, ये तो गया, माइनस ट्वेल्व। इंपॉर्टेंट स्टेप देखा, दो टर्म भी कट सकते हैं, टेंशन लेना मत कि दो टर्म कट रहे हैं मेरा कहीं गलत तो नहीं है, नहीं है गलत, कॉन्फिडेंट योरसेल्फ, समझ रहे हो? इतनी प्रैक्टिस कर लोगे गलत हो ही नहीं सकते अपने सम्स। चलो T square four T square किससे मल्टीप्लाई करूं? फोर से। टी नहीं आएगा ऑलरेडी, टी स्क्वायर का टी स्क्वायर ही लाना है मुझे, तो टी आएगा नहीं, तो अब फोर से मल्टीप्लाई करूंगा अगर उसको, तो four T square minus twelve, sign change, ये भी गया ये भी गया। वाह कितना अच्छा लगता है ना, सम पूरा एक बार में सॉल्व हो जाता है और राइट आंसर आता है। तो आया समझ में सबको? सबसे हार्ड सम मैं बोल सकता हूँ यही था। अब इसके हार्ड तो देखो, ऐसे तो मैथ्स में हार्डेस्ट का कोई लेवल नहीं है, पर हाँ टेक्स्ट बुक लेवल के हिसाब से ये सबसे बेस्ट सम था up to tenth. Up to tenth ऐसे सम आते हैं, तो ये सॉल्व करना तुमको आना चाहिए। आया सबको समझ में? पक्के से कॉपी करते रहना सब लोग, बुक्स के साथ सॉल्व करते रहना। दस सम है ये, उसके बाद worksheets और रहेगी तो वर्कशीट सॉल्व करोगे, आर डी शर्मा सॉल्व करोगे, एनसीईआरटी सॉल्व करोगे, it will be enough for you, it will be enough for you. चलो एक और सम, आखिरी सम बोले कि एक और करना है, चलो ना पूरा दस का आंकड़ा कर ही लेंगे, क्या बोलते हो? एक last sum, tenth number sum की ओर जाते हैं अपने। यस, कुछ है किसी के मन में कौन से टाइप का करवाना है, क्या करवाना है, क्या नहीं करवाना है, कि मैं मेरे हिसाब से करवा लूँ? ऐसा ही करवाऊँ, एक और बार एक्स स्क्वायर वाला करना है, ऐसा बोल रहे हो सब? चलो एक और वैसा सम कर लेते हैं, कोई टेंशन नहीं। X five minus four x cube plus x square plus three x plus one, बार है एक्स क्यूब। अरे यार बार तो बड़ी बड़ी चीज़ें आती जा रही है। अभी स्क्वायर था, अब क्यूब ले लिया मैंने, तुमने ही बोला कराओ, मैंने करवा दिया। चलो ध्यान रखते हैं, एक्स क्यूब है, एक्स फाइव चाहिए, मतलब एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई, किससे मल्टीप्लाई? एक्स स्क्वायर से। चलो x square into this x five, x square into this, देखो क्यूब हो रहा है, हाँ यार ये तो क्यूब ही बन रहा है, three x cube, x square into one, wow plus x square. क्या बोलते हो, सही किया ना? हाँ यार सही किया ऐसे तो। चलो साइन चेंज करते हैं, माइनस प्लस माइनस, ये भी गया, ओ ये नहीं गया, ये बच रहा है माइनस एक्स क्यूब, वाओ ये जा रहा है, देखो क्या बचा बाकी दोनों term, plus three x plus one. आई बात समझ में? चलो एक्स क्यूब है माइनस एक्स क्यूब चाहिए तो माइनस वन माइनस वन, कितना इजी सम हो गया ना, इतना बड़ा दिख रहा था पर कितना इजी हो गया, माइनस वन तो minus x cube plus three x minus one, sign change sign change sign change, टिचिक टिचिक, वन वन ज़ा टू। ये ध्यान रखना, गलती गलती में काट मत देना इसको भी। आई बात समझ में सबको? Clear all of you, copy it out. मेरे हिसाब से सबको आराम से Long division आ गया होगा, किसी को कोई परेशानी है नहीं, किसी को कोई परेशानी है नहीं। कॉपी करना बाकी था तो कर लेना। आज अपन ने Long division पढ़ा है, तुमने दस सम की प्रैक्टिस की है, ठीक है। वापस पूरा सम दस के दस सॉल्व करो, उसके बाद आर डी शर्मा या फिर text book, first of all text book solve करने का हमेशा टेक्स्ट बुक में बेसिक लेवल के सम्स होते हैं, इसलिए टेक्स्ट बुक सॉल्व करो। टेक्स्ट बुक हो गई हो तो सेवेंटी परसेंट एटी परसेंट तुमको आ गया। और हायर जाना है तो आर डी शर्मा के एग्जाम्पल सॉल्व करने का, ठीक है। और उससे ऊपर जाना है तो मेरे पास डी पी पीज बहुत सारी है, डी पी पीज ले लेने का मेरे से। क्लियर ऑल ऑफ यू? आई बात समझ में सबको? ऑल द बेस्ट टेंथ के लिए, नाइन्थ के लिए, Long division के लिए, कि अब तुमको Long division अच्छे से आ गया होगा। यस ऑल ऑफ यू, चलो बाय बाय।